नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ अर्जुन पंडित और आप देख रहे हैं Nation LIVE. आज हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश के जनपद संभल का, जहाँ पे कानून का ही सिपाही, कानून का ही रक्षक सवाल के घेरे में है। मैं इसलिए आपसे कह रहा हूँ क्योंकि ये जो आरोप लगा है, जहाँ पे शव बरामद हुआ है, वो रिटायर्ड पुलिस इंस्पेक्टर है, जिसके घर से एक नहीं, दो नहीं, तीन शव बरामद हुए हैं। लेकिन यहाँ पे उसमें एक जो मौत है वो नौकरानी की है, देवर की है। बहरहाल इस पूरे मामले पर हमसे बात करने के लिए थोड़ी देर में जुड़ेंगे सरफराज अंसारी इस पूरे मसले पे कि आखिरकार ये पूरा मामला क्या है और ये किस तरीके से अंजाम दिया गया है। सरफराज, क्या है ये पूरा मामला? शायद हमारा अभी संपर्क उनसे टूट गया है, लेकिन हम आपको बता दें जी।
के तेग बहादुर कॉलोनी का है, जहाँ पर <clears throat> ये परिवार अकेला रहता था और इनके इनके जो कुछ रिश्तेदारों ने इनसे संपर्क करना चाहा तो संपर्क नहीं हो पाया, फोन कॉल नहीं उठ रही थी, तो उन्होंने वहीं लोकल किसी नजदीक अपने रिश्तेदार से कहा कि जाके देखो घर पे कि वहाँ कॉल नहीं उठ रही।
जी। जी।
जब वो वहाँ पहुँचे तो दरवाजा खुला था, जब अंदर घुसे उन्होंने देखा कि अलग अलग कमरों में तीन लाशें खून में लथपथ पड़ी हैं।
जी। जी।
फिर उन्होंने वहाँ पुलिस को सूचना दी। <clears throat> वहाँ भारी पल भारी पुलिस बल मौके पे पहुँचा और सबको अपने कब्जे में लेके पोस्टमार्टम को भेज दिया।
जी। इस घटना में, इस घटना में भूमिका किसकी संदिग्ध दिख रही है आपको, या रिटायर्ड इंस्पेक्टर की या कुछ कोई और ट्रायंगल है इसमें?
अभी अभी पुलिस अभी कुछ किसी भी बात को कहने से इनकार कर रही है।
हम्म, हम्म, जी।
आ, उनका कहना है ये जांच का विषय है, जांच के बाद ही हम बता पाएँगे क्या मामला है। लेकिन इतना तो जरूर कहा आईजी आईजी साहब ने कि ये मामला किसी बाहर वाले का नहीं, ये कोई इनके परिचित या किसी रिश्तेदार का है क्योंकि घर के अंदर आया है, वहां पर उसके लिए खाना बना है, वहां पे एक शराब की बोतल मिली है, दारू भी पी गई है वहां पर।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। कहने का मतलब है कि ये जो वारदात हुआ है इसमें जो भी है जान पहचान वाला ही, लेकिन यहाँ पे सवाल खड़ा हो गया कि जिस तरीके से नौकरानी की भी हत्या हुई है इसमें, तो आपको ऐसा तो नहीं लग रहा है कि इन्वेस्टिगेशन में कि आ, कुछ प्यार मोहब्बत का ट्रायंगल रहा हो या कुछ ऐसी चीजें हो जो उसको मालूम हो, इसलिए उस, उसकी हत्या कर दी गई?
नहीं, ये बताया जा रहा है कि अभी जो ये घर में नौकरानी थी, ये चार दिन पहले ही नोएडा से इनकी एक बेटी नोएडा रहती है, उन्होंने अपनी मम्मी की देखभाल करने के लिए भेजा था।
जी।
ये चार दिन पहले ही नौकरानी इस घर में आई थी, जिसकी हत्या हुई है।
जी। जी। तो इसमें रिटायर्ड जो इंस्पेक्टर हैं उनसे आपकी बात हुई, उन्होंने क्या कुछ कहा इस पूरे मसले पे?
रिटायर्ड इंस्पेक्टर साहब अब से दस पंद्रह साल पहले उनकी मौत हो चुकी है बीमारी के कारण, और उनका एक बेटा था वो भी सब इंस्पेक्टर था, उसकी भी एक एक्सीडेंट के दौरान मौत हो चुकी है।
हम्म, हम्म। जी।
इस परिवार में केवल <clears throat> ये रिटायर्ड इंस्पेक्टर की पत्नी,
जी।
जी।
और उनका एक चचेरा भाई और ये नौकरानी, ये तीन लोग ही थे सिर्फ उस परिवार में।
जी।
इन तीनों का भी कत्ल हो गया, अब उस परिवार का कोई नहीं बचा है।
सरफराज, तमाम जानकारी के लिए शुक्रिया। एक बार फिर से जहां तीन लाशें मिलती हैं, लेकिन हत्या की गुत्थी अभी भी साफ नहीं हो पाया कि आखिरकार इस वारदात को किसने अंजाम दिया है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Nation LIVE. नमस्कार।